और अभी आप देख रहे हैं हमारे बीच दो खूबसूरत जोड़ा है जिनका की हाल फिलाल में ही साधी हुआ है और साधी किसका हुआ है आप लोग तो तस्वीर देखकर समझी गए होंगे ये हैं आरती जी और ये हैं मनु जी यानि कि छोटू के बड़े भाई मनु जी और ये हैं आरती जी चलिए अब हम इन से सीधे बात करते हैं आरती जी साधी से खुस हैं नहीं ऐसा दर्सकों को बताईए कि लोग आपको ये कमेंट कर रहे हैं कि अभी एक साल भी नहीं हुआ है छोटू को गुज्रे हुए और आप इतना जल्दी साधी क्यों कर लिए ये दर लोग इतरह तरह का बात उचाल रहा है ये बोल रहा है कि बिन बयाही लड़की को यहां रखा हुआ है कहीं इसी वज़ा से तो नहीं हुआ हां तो मतलब गौन समाज का लोग ऐसे बोले तो तो इसलिए इतना जल्दवाजी हो गया नहीं तो क्या जरूरी था तो आप इस सा अपवाह नेट पर दिया जा रहा है कि आरती को जवर्दस्ति गौण वाले घड़ वाले मिलकर साधी करवा दिये हैं कहीं ऐसा तो नहीं है आप किसी के दवाव में नहीं न बोल रही है आप अपने मर्जी से साधी किया है और हमारे साथ मनू जी है चलिए हम इनसे भी बात करते हैं मनू जी इतना जल्दी क्या था साधी का जल्दी कुछ नहीं था मतलग कि जैसे अब माली चाहम तो बाहर से आए पचीस को साधी कर लिए पपा लोग मतलब पहले से रेड़ी करके रखे ते गों समाज सब था ऐसे अकेले में साधी नहीं किये हैं तो आप पर किसी तरह का दबाभ तो नहीं है नЭक हम पर ना है नया अरति भी नहीं है अरती तो बोल दी अपना सफाई दे चुकी है आप अपना सफाई दीजिए कहीं समाज کے दबाभ में आकर आप इसका हाँ ठामलिये आ sleeping li just किसी तरह का कोई दबाव नहीं कि चलिए बहुत ही अच्छा है सुबकामना आप दोनों को साधी का क्योंकि एक लड़की है आरती भी आप लोग भी समझ सकते हैं इस बात को कई बार हम लोग देखते हैं कई जगहों पर कि साधी हो जाने के बाद लड़की का अगर किसी हो जाता है लड़की के जिंदगी में या उसके पती नहीं रहते हैं तो फिर भी दूसरा साधी करा दिया जाता है क्योंकि उसको जिंदगी जीने के लिए कुछ ना कुछ तो चाहिए और छोटू एक गुजरा हुआ कल बन चुका है और मनु जी हैं जो कि जिंदगी भर इन दादी का कहना था कि आर्टी जो भी कर ली है साधी कर ली है कोई दिकत नहीं है हमको बस हम चाहते हैं कि हमारे जोवी बच्चे उसको जेल से छोड़वा दे क्या छोड़वाना चाहेंगे डीखियो कानून की बात है तो यानि कि कानून के कहने से सभी लोग जेल जा चुके हैं सभी गिरफतार हो चुके हैं अब जो भी परकिरिया करेगा वो कानून के हाथ में होगा तो यही बात है जो भी परकिरिया होगा कानून करेगा जो भी फैसला करना होगा कानून के हाथ में है यह हम सभी मानवों के हाथ में नहीं है क्योंकि यह एक बहुत बड़ा घटना कहा जाता है इस घटना को यह सोशल मीडिया पर बहुत ज्यादा फैल चुका है फिलाल तो हम यही कहेंगे कि आरती अपने जिंदिगी में खुस है तो इनको खुस रहना ही चाहिए क्योंकि कब तक यह अपने जिंदिगी को इस तरीके से चलाती तो आप वीड अच्छा है कि आप लोग सोसल मीडिया के माध्यम से लोगों को अपना दिन चड़िया दिखाते है वीडियो बनाकर欸 कि साधी का सुचना नहीं दिये बिना साध्ट सुचना दिये साधी कर लिए क्या बात है नों लोग तो पहले सें मतलब किया तो आप चीज को मतलब पता चला तो चलिए आर्ती जी लास्ट में आप लोगों को क्या कहेंगे जो आपके बारे में इस साधी से रिलेटेड गलत कमेंट करते हैं इसलिए आप अपने जिन्दगी को बसाने के लिए मनुजी से साधी कर चुके हैं और आप इनके साथ अपना खुसी भड़ा जिन्दगी जीते रहेंगे चलिए बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी का और मैं पिछला क्या आप बीती सुनाओं कुछ मैं नहीं सुना सकता सब चीज आप लोगों को पता ही है बाकी आप सभी को क्या पता है क्या नहीं है कमेंट में अपना राय विचार जरूर दीजिएगा मिलते हैं फिर अगले वीडियो